देखिए आज जो हम सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं इस सेशन के अंदर हमारा एक नया टैब स्टार्ट हो रहा है जिस टैब का नाम है डाटा टैब ये टैब हमारे लिए कई माईनों में बहुत जादा इंपोर्टेंट है जिसके अंदर पहला है, get external data source, आज अपने mind में यह चीछ fix मत करना है कि मैं excel का data यह excel में ला सकता हूं, मैं access का data ला सकता हूं, मैं not pad का data ला सकता हूं, मैं website पर पढ़ा data excel के अंदर cover कर सकता हूं, अगर कभी आपको access का data चाहिए, कहा का चाहिए, access का, तो आपको इस पर click करना हूं, उसके बाद अपनी file ढोने है, जो आपकी file है, उस file पर जाना है, suppose मैंने data के number एक file बना के पहले save करें, किस नाम से, access का, जैसे ही मैं इसको okay करूंगा और जो sheet का नाम दूंगा, उस sheet पर वो data सारा वहां से उठादा है, इसलिए इसका नाम है, और ये कौन चला रहा है, तो पहला क्या है आपका, get, external data source, clear है, पहला क्या नाम है, get external, तो आप access का data यहां से ला सकते हैं, दूसरा होता है, website का data, just like हमें किसी website का data लाना है, जैसे मैंने Indian currency exchange rate, ये पूरा data वहीं उठा के लाना है, महाँ पर इस data को पूरा लेके जाना है, ताकि मुझे हर minute में rate पता चलते रहें, क्या पता चलते रहें, rate पता चलते रहें, तो मैं क्या करूँगा, जैसे आर्मेट में rate चेंज होते रहते हैं, बिल्कुल चेंज होगी सर, आजए, तो मैं कहा जाओगा, website पर जाओगा, मैं यहां पर क्या करूँगा, जो भी मेरा data है में इस पर intra mark, और इस पर yes कीजिए, यह पूरी site खुल गई, इस पर आप जो भी लिखना चाहते हैं, वो search करेंगे, जैसे search करेंगे, आपका जो भी data होगो, वह आपके सामने यह present कर देगे, कई सारी website आ गई है, कई सारी website आ गई, अब आपको यही पूरा data वहाँ उठाके ले जाना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस side पर आए गए आप, तो आपको न यही ताइप कर देगा, ठीक है, यह side आगे उस पर मत करियेगा, दे रहा रुप जा, यह रहा, currency exchange table, इस पर click कर देना है, उसके बाद इस arrow पर click कर देना है, जैसे arrow पर click करोगे, सारे जो भी निशान होंगे आ जाएंगे, और फिर import पर click करो, जैसे import पर click करोगे, उससे जो भी data होगा अटकर यहाँ आ जाएगा, जैस लाइक दुबार समझाता हूँ, वेब पर गए, यह पर आईए, कोई data नहीं, सबोस हम कहा देए, Excel data चाहिए, हमारी website तो कोई है नहीं फिलाल, तो हमें Excel का data चाहिए, तो हमने यह लिखा, एक तो भी बहुत परशान करता है, data, ठीक है, बस, यह लिख दिया, dot, तो क्या होगा हमारे पस कई सारे data आ जाएंगे, कोई data है यह नह एक सिस्टायल का तो होगी हमारा यह support नहीं करता है, बताने क्यों, google.com, ठीक है, यह support होगया, अब हम यह currency को paste कर लेगे, ठीक है, यह currency आ गया, इस पर click कर देना है, पदाने इसकी privacy में शायद कोई issue है, otherwise क्या होता है, आप डाटा पिक करके यहाँ पेस कर सकते हैं, बतलब वहाँ से डाटा उठा के पूरा excel पर ला सकते हैं, और आप यकीन मानिये, आप एक एक बार में उसको refresh कर सकते हैं, एक एक बार में, क्या कर सकते just like मैं आपको एक डाटा और दिखाता हूँ, आपका यहाँ डाटा है, ठीक है, यहाँ पाल लिख देना डाटा, यह format में लिखा और इंटरमार लिखा, आपको पता कि जैसी में इस पर click करूँग यह डाटा डाउनलोड हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा, मैंने क्या कर इसको यहाँ पेस कर देता हूँ, जैसी करो देखो फाइल, सेफ के लिए पूछ रहा है, सेफ कर लो, तो यह डारेक आपके उस वाली फाइल में उपन हो जाएगे, यह सपोर्ट ही नहीं कर रहा है, तो वैब से भी आप डाटा ला सकते हैं, 92, ठीक है, इस तरीके से ला सकते हैं, इसके बाद तीसरा होता है, टैक्स फाइल का डाटा, अगर आपको किसी को टैक्स फाइल का डाटा लाना है, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, कहां किलिक करना है, जहां वो स्ट्रीट त्यू स्ट्रीट के नाम को सेलेक्ट करना है, कहां पर, के अंदर data tab के अंदर कौन सा notpad file तो जो भी notpad file का data होगा वह आपको इस तरीके से शोक कर देगा ठीक है तो आपको कभी notpad का data लाना तो notpad का data भी आप अराम से ला सकते हैं लेकिन एक चीज हमेशे याद है notpad के अंदर आपने जो name लिखा वो tap के साथ लिखा होना चाहिए रोल नमबर ठीक है और tab class जैसे रोल नाम a इंटर मारो के तो रो का काम करता है टैब मारो के तो किसका काम करता है वो column का काम करता है ठीक है इसको save us कर दूँ इसके बाद हमारे पास एक और नया डाटा आता है जिसका नाम होता है फ्रॉम अदर source database क्या आता है फ्रॉम अदर सोट अभी तो बात होगी थी छोटे लेबल की लेकिन जब बात आती बड़े बड़े label की multinational company की जब उनका data बड़ी बड़ी जगाव पर होता है जैसे SQL के अंदर है किसके अंदर है SQL के अंदर है तो उसे हम क्या कहते हैं अदर सोट आपको fv का data यहां पर लाना है आपको whatsapp का data यहां लाना है आपको instagram का data यहां लाना है उसमें किसकी मदद लोगे अदर सोट क्लियर है कोई doubt उसके अंदर अरे सर अभी पता चलेगा other source पर अपने SQL पर किलिक करा अब SQL होगा तो SQL server का name होना चाहिए उसके बाद ही आप SQL server को ला सकते है फिलाल हमारे PC में भी SQL install नहीं है तो हम इसको बता नहीं सकते आपको proper way में इसके बाद कहीं O से data लाना हो XML का data लाना हो तो आप यहां से ला सकते लेकिन इसके लिए फिर आपको अलग language मतलब हाई-level की database चाहिए इसके बाद सबसे नीचे आता हूँ आता है from Microsoft query यह बहुत ज्यादा important अब आपने इन्होंने question मुझसे कर दिया किस तर हमारी need क्या परी वहां से data लाने की suppose मानलो में हमारी company है private limited firm है राहुल sale का का काम समालते है अभिशेख purchase का समालते है राजा राम receive का समालते है और रवी जस्ट लाइक production समालते है रवी को मैं production दिखाऊंगा राहुल को sale दिखाऊंगा अभिशेख को purchase दिखाऊंग और राजाम को payment दिखाऊंगा तो मैं सारा data इनको नहीं दूंगा ना मेरी एक super file है मेरी क्या एक super file मैंने क्या करा अब super file से मुझे file उठा के लाना है data लेकिन user wise मैंने क्या करा मैंने excel पे click करा उसके बाद मैंने करा इसको okay करा file कहां पढ़िए तो मैंने बताया file कहां पढ़िए d drive में d drive में किसके अंदर शारुक के अंदर किसके अंदर normal excel के अंदर किसके अंदर data के अंदर कौन सी file पढ़िए excel नाम की और मैंने से क्या दिया जैसे करोगे तो कोई table उसने नहीं दिखाई क्योंकि आपको first time option पर जाकर system पर click करना जैसे दिखाया तो शीट में दो राटा है एक data और एक शीट बन गया मैंने का data नाम की सारी चीज़ उसके अंदर full name, higher rate, sales, server मैंने बोला next नेम में कुछ चाहिए यहा फिल्टर भी लगा सकते हैं मैंने बोला next shorting कुछ नहीं चाहिए कुछ नहीं मैंने का return जैसे ही मैंने return करा तो महां से data सारा उटके आगिया क्या उटके आगिया सारा data उटके आगिया चीक है just like महां से उटके लेकिन मुझे दुबारा data चाहिए मैं यहां गया data के अंदर from data के अंदर आया एक्सल ओके ड्राइव डी नॉर्मल एक्सल आ गई option पर किलिक करके system किलिक कर देना data को select कर देना next अब मैंने बोला department जो रहेगा वो department रहेगा यहां से accounting department next next और finish जैसे करा तो महां से accounting department उटके मेरे सामें लेकिन मैं चाहता हूँ department का नाम में यहां लिख दो कहां पर यहां पर तो यह data अपने आप change होता रहे क्या होता रहे अपने आप change होता है तो मैंने क्या करा जो मैंने लगाई थी ना इसके लिए मैं design पर आऊंगा डिजाइन पर जैसी आऊंगा तो यहां प्रॉपर्टी मिलेगी प्रॉपर्टी के अंदर मत जाएगे आप आप आएगे data के अंदर जाएगे connection connection पर आओगे तो connection कौन सा है refresh every minute refresh data when opening the file जब data file open हो तो अपने आप ही के लिए definition के अंदर आओगे तो यहां पर SQL query लगी हुए क्या लगी हुए SQL query और equal to क्या बोल दिया इसने account तो मैं क्या करूँगा इसको हटा दूँगा और question mark type कर दूँगा और जैसे ही save करूँगा तो यह मुझसे parameter पूचेगा तो मैं बोल दूँगा यह value यहां लिखी हो उसके बाद से मैं क्या कर दूँगा इसको save कर दूँगा अब यह blank है ठीक है मैं दुबारा लिख देता हूँ अकांटिंग तो आई रहा है अब इस sheet में हम देख लेते हैं हमारे पास data कौन कौन सा है अब एक चोटी सी मिस्टेक है कहीं उसने गलती कर दी हमने अब इसको कोश्चन मार्क बैकिट बन और अचन्टिकेशन रखा है चलिए हम लोगे एक बाद दो आया स्लेक कर लेगा है कनेक्शन आजार माइक्रोसॉप्ट ड्राइब डी फाइल एक्सल ओके डाटाबेस न्यू अरे हम जिस sheet में खड़ें इस sheet में क्यों करते हैं बैक आते हैं हम इस sheet को कल दोते हैं बंद होगे sheet हमारी अब कंट्रोल अन करके एक नई sheet on करते हैं फो हम डाटा के अंदा जाते हैं अग्सल ओक दिस्व ग्सट मर ड्स पा करताव? च्ट क्ट दिस्व रखान आध दाम दोजा सराथ अंद बंद धक्सल मर dual दिस्व द्रीड्रीडं इवे लूश धक्सल ऑ क्सल दिस्व च्टने म्सक्ट ते डाटा उटके आगया, फिर हम लोग कहा जाएंगे, प्रॉपर्टीज, डाटा, प्रॉपर्टीज पे भी आ सकते हैं, कनेक्शन, प्रॉपर्टीज, डिफाइंड, डेफिनेशन के अंदर, यहां से अटा के क्या टाइप कर देंगे, इसको सेफ कर देंगे, इसको सेफ कर, लिस के अंदर हम इसका पराइमेटर दे देंगे, ओके, लिस्ट, use the value, refresh, from future, refresh, ठीके, हम लिखेंगे R and D, हम नहीं लिखा Accounting Department, V, रिसोर्सिस, क्या है spelling, मोम मैं रिसोर्सिस, कोई डाउट, अलाइक बोले तो, हा तो networking होनी चाहिए ना तब भी तो sharing कर सकते हैं, कोई रिक्कत, लेकिन, इतना sufficient नहीं है, इसके अंदर बहुत advance कर सकते हैं, अगर आगे चले हम, आगे आते हैं, यह तो हो गया from database, कई बार क्या होता है, मेरे पास यह data है, कई सारा data है, ठीके, आजाएगे, अब एक चीज में आपको और दिखा दू, वो sheet यह थी ना, properties के अंदर आये, तो यह properties में जब आप आओगे ने, definition के अंदर तो नीचे एक command लिखिये, जिसके अंदर लिखा है, वेर, वेर, इस data के अंदर department कौन सार है, यह, लेकिन मैं चाहता हूँ, यह मेरे से change होता रहे, क्या होता रहे, हर बार change, अब क्या ले ले वो, अब ले ले name को ले, किसको ले ले, full name को pick कर ले, किसको pick कर ले, लेकिन वो नहीं करेगा, क्योंकि एक गलती है, छोटी सी, क्या गलती है, क्योंकि इसको पहला quit करो, properties के अंदर आओ, अब उसने pick कर लिए, एक बार रुकिये, connection, properties, यह न Excel, जो SQL है, वो इस language पर काम करता है, मनलब किसी words से पहले आपको यह लगाना पड़ता है, जैसे आपको text में inverted कोमा लगाना पड़ता है, इसके अंदर आपको यह लगाना पड़ता है, ठीक है, sonu नाम था उसमें, मतलब आप हर बार change कर सकते हैं, यह तो हो गया from other data, अब आती है SQL Quiring, जब आप data कहीं से उठा कर ला रहे देना, तो आपको कई सारे option होते हैं, आपने से okay करा, drive D करा, Excel Select करा और on कर दिया, आपने इसको all select कर, आप इसमें जरूरी नहीं आप सारे लाग, आप इस data में से filter भी कर सकते हो, मुझे यह नीच चला जाए, bonus नीच चला जाए, department नीच चला जाए, यह नीच चला जाए, यह नीच चला जाए, तो आप इस सब को remove भी कर सकते हो, किसके लिए इसके साथ, next, उसके बाद filter भी लगा सकते हैं, यह भी कर सकते हैं, लेकिन एक होता है return data to Microsoft Office Excel, एक होता है view data और add query in Microsoft, जैसे आप इस पर click करोगे ना, आपकी एक अलग window कुल के आजाएगी, क्या खुल के आजाएगी, अलग window, अब आप SQL पर click करोगे तो इसकी query है वो इस तरीके से लिखी हुई थी, आज सुब जब आप class ले रहे थे, तो इसकी query की बात चल ली थी, इस तरीके से आपको query लिखनी होती है, क्या करनी होती है, आप इस तरीके से, आप कहते हो कि मुझे इसमें sub नहीं चाहिए, खाली क्या चाहिए, name चाहिए, तो आप delete कर दो, इन सब को क्या कर दो, delete कर दो, बस क्या रखो, name रखो, क्या रखो, name रखो, तो आपको क्या शो करेगा, name शो करेगा, clear, और उसके बाद, file पर आकर, नीचे आपको topic मिलता है, return data to microsoft, excel, और ok गरो, name रखो, clear, कल मैं कुछ SQL query आपको सिखाऊंगा, अलग से, जो मैंने इस sheet के अंदर लगा रखिये, जैसे where की query कभी उस करेंगे, distinct की कभी उस करेंगे, union की कभी उस करेंगे, union all की कभी उस करेंगे, ठीक है, replace data की कभी उस करेंगे, ठीक है, relationship की कभी उस करेंगे, यह मैं आपको कल बताऊ जब डाटा उटके तो आए लेकिन फिल्टर हो के उटके तो आप कब सीखेंगे इसके अंदर कल सीखेंगे एक connection मतलब जो आपने अलएडी connection लगा रखे होंगे वो सारे connection यहां दिखते जाएंगे कि लिए कई बार क्या होगा आपको नहीं पता कि मेरी आपको यह नहीं पता तो इसमें आप क्या करोगे ब्राउस करके बस उस फाइल का पाथ यहां देना है वो अपने आप उठा लेगा चाहिए एक सीखेंगे कुछ नहीं करना बसको पास्ट यहां पेस्ट कर देना जैसे अपने वह से लिंक कोपी करा दा ना लिंक यहां आपको आपको आपकुछ नहीं कर रहा है मैं गया है यहां पर आया ब्राउस फॉर मौर पर गया और यहां पर उस पाथ को पेस्ट कर दिया वह अपने आप रीट करता है लेकिन हमेशा टेबल फॉर में आता है हां गर आपको टेबल फॉर में नहीं चाहिए तो आप इसको पहले ही डिनाय करेंगे कि मुझे टेबल फॉर में नहीं चाहिए और इक बार में एक यह शीट आते हैं नहीं है यह टेबल में होता है एक वार टेबल फॉर पॉर्ट फॉर्ट टेबल तो अब इसको किसी वह शीट पहले जाए है निए एक ये भी है new worksheet तो आप इस पर click करके new worksheet पर भी paste कर सकते हैं इसके बाद data उठागे रखते दिये आपका पाइवर टेबल लेड़ लेड़ दो होता है कि data उठके भी आपना पाइवर टेबल लग भी जाए तो आप इस तरीके से बना सकते है एडवांस रिपोर्ट हो जाएगी किलियर आगे बढ़ें इसके बाद data के अंदर जो हमारा next option है वो है refresh जैसे आपने connection के अंदर जाके refresh लगाया था आप यहां से भी लगा सकते हैं कि हर मिनिट बाद हो दो मिनिट बाद हो 10 मिनिट बाद हो 15 मिनिट बाद refresh हो तो आप उस तरी और एक उदर add links मतला कुछ और करने तो आप वह भी कर से इसके बाद शोटिंग आपको पता ही है मैंने last आपको home के अंदर शोटिंग सिखाई थी यह वही शोटिंग है जो आपकी वहां थी वही शोटिंग आपकी यहां पर फिल्टर जो आपने वहां सीखा था यह फिल्ट कि अधर हमाएब दाटा बेस फार्मुला थे मुझे फिल्टर निकालना है लेकिन एक condition का नहीं दो condition का नहीं तीन कंडिशन का फिल्टर लगाना है तो कुछ नहीं करना है अध्वांस फिल्टर पर कलेक करना है लिस्ट रेंज ठीके ना लिस्ट रेंज है न यह पूरी स्लेक्ट हो गई क्राइटेरिया के लिए उसके बाद कॉपी पेस्ट कहां करना है कॉपी टू अनादर लोकेशन यास कहां पर तो देखिए फिल्टर होके डाटा अपने आप आ जाएगा अपना पिक कर लिया अब इन सभी को उपर पेस्ट कर दो देखिए वो दोनों को उपर ले लेगा अब फिल्टर लगाईये तो मतलब आप एक बार में मौर्दन एक कंडिशन का भी फिल्टर यूज कर सकते हैं इंटर को इसका लोकेशन देजिए जहां आपको देनी है और इसको अपके लिए तो फिल्टर होके अपने अपने फिल्टर भी होको कोप्यों के पेस्ट हो जाएगा लेकिन इसमें च्छोटी सी सबसे बड़ी जो कमी है ना वो कमी यह है यह कभी भी दूसरी पर नहीं जाता है एक ही शीट पर रहता है आपने यह से एडवांस फिल्टर में गए आपने फिल्टर लगाया कॉपी टू अनादर लोकेशन पर आप स्लेक्ट करेंगे तो किसी दूसरी शीट का लिंक नहीं लेता है हमेशा यह सेम शीट को ही लिंक लेता है आपने स्लेक्ट इसके अंदर से यूनीक रिमूव हो जाएं और मतलब डुब्लिकेट रिमूव हो जाएं और यूनीक शो करें क्या शो करें हमें यूनीक शो करें तो आप कहां पर आओगे आप आओगे एडवांस बस यूनीक रिकोर्ड ओनली जैसे करोगे यूनीक शो करें अब इसमें एक प्रॉटी सी प्रॉब्लम ही है कोई शीट पर पेस्ट करते हैं अरे वह अलेटी फिल्टा लगा हूँ इसमें एडवांस कॉपी जुनीक डाटा यह डिलीट नहीं कर रहा यह अपको बता रहा है यह उनीक है लेकिन जब और आगे चलिके रिमोब डॉब्लीकेट सीदो कि न वह न वह रिमोफ कर देता है यह खाली बता था है यह नेम कीजिक हैँ आपको याद होगा एरे में कोशन था जिसमें आपको यूनीक नेम बताने उसको डिलीट नहीं करना तो आप एडवांस के अंदर आके बस इस पर क्लिक कर देना के लिए आगे समझ में यह आपका एक टॉपिक था जो आपको पता होना चाहिए जिसे हम शॉर्ट एंड फिल्टर के नाम से भी जानते यह एडवांस फिल्टर कई लेवल पे लोग होता है जैस्ट लाइक मैं कभी कोई डाटा लेके आता हूं आप में दीखा होगा मैंने कंटोल एंड करके जब मैं डाटा के अंदर से फॉर्म टैक्स फाइल लेके आ रहा था तो मेरे पास एक पॉपप फुल्ट कहा है जिसके नाम था टैक्स इंपोर्ट विजाट यह यह ही विजाट है यह हमसे पूस्ता है जब आप इसे नेक्स करते हो तो पूस्ता है कैसे अलग करना है जब आप बैक आओ तो यहां एक तरीक होता है डी लिमिटीट एक होता है फिक्स लिमिटीड डी लिमिटीड में क्या होता है आप चेंज कर सकते हो इसको उठाकर ऐसे कर सक दाटा के अंदर गया notepad केा file को select करऊ जैसे next कर रहेizing this किया कर सकते हूं तो चानला घ्राइए टारीकिसी को दीक्स होुरा है मैं मैं लायन डाल सकता हूं तो मैं अपने हिसाब से fix भी कर सकते हैं, clear, तो एक होता है, delimited, जो अपने हिसाब से space के हिसाब से उसको अलग कर लेता है, space के हिसाब से या कोई real condition के हिसाब से अलग कर लेता है, जब आपने data उठाया तो उसने आप से पूछा था, notpad का data, delimited, delimited में वो किसको capture कर रहा है, तो वो space को count कर रहा है, किसको count कर रहा है, tap को count कर रहा है, tap को, आप कह सकते हो तो coma को भी कह सकते हो, space को भी कह सकते हो, या कोई other character है, तो आप उसको भी बोल सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है, उसके बाद next, तो finish कर दो, clear, तो इस तरीके से आजाता है, अब क्या है, मे डाटाबेस के अंदर आए, हमारे पास एक तो कॉमा यूज कर लो, next, to finish, clear, आ गया, तो ये अलग-अलग column में distributed, clear, अब क्या है, कई बार क्या होता है, आपके बस date है, लेकिन वो date सही format में नहीं है, इसको सही format में convert करने के लिए क्या करो, select करो, text to column करो, next करो, यहां से इसको date format में करो, और finish, तो वो अपने आप date format में क करो, यह date format में नहीं है, इसको date format में convert करना है, कई सारे format है, text to column, next, next, date, और इसको finish करो, के लिए, अब आपको पताए, यह number नहीं, यह character है, इसे number में convert करने के लिए क्या करो, इसको select करो, text to column में आओ, next, next, बस खाली finish करो, कुछ करो ही में, तो यह text को किसमें convert कर देगा, number म है, clear, तो यह, पहले text में था, क्योंकि single code लगा हुआ था, और यह आपको mention भी करता है, यह number नहीं, एक text है, clear है, इसके बाद है, remove duplicate, क्या आता है, remove duplicate, जो काम क्या करता है, duplicate को remove कर देता है, clear, तो इसमें से क्या करतेगा, वो, remove, लेकिन एक चीज में आपको और बताना चाहता हूँ, क्या चीज है वो, जब आप किसी को खोलते हो, just like मैंने excel data खोला, इन में से मुझे remove करना है, लेकिन duplicate को remove करना, name को नहीं, यह duplicate करना है, जो पूरी data में एक जैसा है, तो मैं पूरी data को select करूँगा, क्या करूँगा, पूरी data को select करूँगा, अब आँगा remove duplicate, वो सभी column को one by one check करेगा, no duplicate found, लेकिन अगर मैं इस name को select, ओहो, control D, और मैं remove duplicate पर जाओ, पूरे area को select करना, और मैंने का remove duplicate, वो मतलब सभी को match करेगा, तभी वो duplicate को delete करेगा, के लिए रे, यह आपका topic है, जो मुझे आज कराना था, बाकि जो चीजे रे गए, वो मैं कल आपके साथ discussion करूँगा, ताकि मैं आपको Alexa कुछ और बता सकूँगा,